नमस्कार, बीसीएन न्यूज के प्रदेश के खबरों में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो डालते एक नजर यूपी की खबरों की ओर। फिरोजाबाद के थाना दक्षिण क्षेत्र से अगवा हुए दोनों बच्चों को पुलिस ने बरामद कर लिया। पुलिस के हाथ कोई भी अपहरणकर्ता नहीं लगा है। पुलिस ने दोनों बच्चों को आगरा से बरामद किया। फिरोजाबाद में दोपहर अपहरण हुए दो मासूमों को पुलिस की टीम ने महज छह घंटों के अंदर सकुशल आगरा से किया बरामद। घटना दोपहर की है, जहां फिरोजाबाद थाना दक्षिण क्षेत्र दो बच्चे एक साथ अगवा हुए थे। परिजनों के अनुसार दोनों बच्चे घर के बाहर टॉफी लेने गए थे। इसी दरमियान घर के पास रहने वाले युवक द्वारा बच्चों के अपहरण करने का आरोप लगाया गया। पुलिस ने जांच की। जांच के दौरान पांच टीमें बनाई गई और जांच पड़ताल के दौरान दोनों मासूमों को आगरा से बरामद किया गया। वहीं नामजद आरोपी भी फरार है। पुलिस के अनुसार जांच की जा रही है। आखिर बच्चों के अपहरण के पीछे क्या मकसद था? कहीं कोई गिरोह तो सक्रिय नहीं, फिलहाल जांच जारी है।
और कहीं गुम हो गया। पुलिस को सूचना दी, गुमशुदगी लिखाई। पुलिस ने और कप्तान साहब बहादुर ने जिस तरह से इसका, इस कृत्य को जल्दी से जल्दी लिया और जल्दी से जल्दी हमारे दोनों बच्चों को आगरा से बरामद करके दिया। मैं इस बात का बहुत ही बहुत आभारी हूँ।
हमें बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी है हमें। ये हुआ था सुबह में करीब साढ़े बारह बजे। महसूस हो रहा है, अच्छा लग रहा है हमें बहुत ही, मतलब मन में बहुत खुशी है कि आज हमारा बेटा हमें मिल गया। ना हमें कुछ उम्मीद नहीं थी बेटे की अपनी, लगा आप लोगों की है। आगरे से, आगरा से मिला है। बहुत कोशिश की उनने और बहुत तरीके से समझ लो कि लगे रहे वो और ढूंढ के उनने आपने कामयाब करी। हमें तो ऐसा है कि इसे मैंने पैसे दिए थे, बोले मम्मी मुझे पैसे दे दो। मैंने कहाँ जा रहा है कि दुकान जा रहा हूँ। तो मैंने ले दस रुपये दे दिए। मैंने बेटा दो रुपये की चीज़ लेके आठ रुपये वापस लेके घर पे आना कि आ जाऊँगा। थोड़ी देर हो गई, करीब दस पंद्रह मिनट हो गई, बीस मिनट हो गई करीब, नहीं आया। मैंने बच्चों को और भेजा, बोला देख के आओ बच्चे भी आए नहीं हैं दोनों। सो गए, सो दोनों आ गए वापस घर पे कि मम्मी कहीं नहीं मिले, सब दुकानों पे छान लिया मैंने और बच्चे कहीं नहीं मिले। तो मैंने कि अब मैंने कि चलो जल्दी में मैं मैक्सी पहनी थी तो जल्दी पल्ली मैंने उतारे, साड़ी पहन के और जल्दी पल्ली में इधर उधर ढूंढने लगी। जहाँ जहाँ गली मुझे जाना था तहाँ तहाँ मैंने देख लिया उसे, कहीं नहीं मिले। फिर तुरंत ही सूचना दी पुलिस की, बच्चे मिल गए।
बच्चे मिल गए हैं।
ये एक गंभीर प्रकरण थाना दक्षिण जनपद फिरोजाबाद का था, जिसमें पुलिस को एक बहुत सनसनीखेज सूचना मिली कि भीमनगर मोहल्ले के दो बच्चे, जिनकी उम्र क्रमशः चार वर्ष और छः वर्ष है, वो अचानक गायब हो गए हैं और अपहरण की भी आशंका जताई गई थी। पुलिस टीम ने इस सनसनीखेज और गंभीर मामले को बहुत ही गंभीरता से लेके तत्काल मौका मुआयना किया। थाना दक्षिण प्रभारी सुशांत गौर के अलावा एसपी सिटी श्री मुकेश चंद्र मिश्र और हमारी स्वाट सर्विलांस टीमों ने मौका मुआयना किया। मेरे द्वारा तत्काल मौका मुआयना करके बच्चों के माता पिता से, उनके दादा से बात की गई, पूरी जानकारी इकट्ठी की गई। सर्विलांस की तेज़ तरार तीन टीमों को और कुल मिला के छः टीमों को लगाया गया था। हमारी मेहनत और परिजनों का सहयोग और मीडिया बंधुओं का सहयोग रंग लाया।
BCN news के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट। मैनपुरी सड़क पटरी पर अतिक्रमण करने वाले पर नगर पंचायत घिरोर द्वारा अतिक्रमण हटाने का कार्य किया गया। दो दिन पहले अनाउंसमेंट द्वारा भी दुकानदारों को सूचित कर दिया गया था, जो कि दुकानदार सड़क पटरी और नालों पर अपना सामान रखकर अतिक्रमण फैला रहे हैं, जिससे आए दिन जाम की स्थिति की माहौल बना है तथा सभी दुकानदारों को दो दिन का समय देने के बाद भी कुछ दुकानदारों द्वारा अतिक्रमण नहीं हटाया गया। सोमवार को उपजिलाधिकारी अनिल कुमार कटरिया तथा अधिशासी अधिकारी सुभाष चंद्र के नेतृत्व में बाजार में नगर पंचायत घिरोर द्वारा अतिक्रमण हटाया गया। आदेश का पालन न करने वालों पर बलपूर्वक सड़क, पटरी और नालों पर रखा सामान नगर पंचायत द्वारा अपने कब्जे में लेकर ट्रैक्टर में लाद कर नगर पंचायत में भेज दिया गया, जिसे देखकर दुकानदारों में हड़कंप मचा है। अपना अपना सामान तेजी से हटाने में जुट गए। मौके पर मौजूद रहे थाना प्रभारी पहलवान सिंह, उपनिरीक्षक सुधीर कुमार, उपनिरीक्षक शिवमंत सिंह सेंगर, वरिष्ठ लिपिक अतीक अहमद और अन्य पुलिस दल, साथ ही नगर पंचायत के अन्य कर्मचारी भी मौजूद थे। BCN news के लिए मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट। फिरोजाबाद में दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा संचालित प्रमुख योजनाओं के अंतर्गत ब्लॉक मदनपुर में लगाया गया दिव्यांगों के लिए कैंप। फिरोजाबाद के ब्लॉक मदनपुर में दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग फिरोजाबाद द्वारा संचालित प्रमुख योजनाओं को रूबरू करते हुए एक कैंप किया गया। इस आयोजन में ब्लॉक मदनपुर के आसपास के ग्रामीण अंचलों के विकलांगों की लंबी कतारें इस कैंप में दिखे। इसी माध्यम से विकलांगों को अनेकों अनेक प्रकार की सुविधा प्रदान की जा रही है। विकलांग सर्टिफिकेट, बैसाखी, ट्राई रिक्शा, छड़ी शूज, कान मशीन, उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की बसों में मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा दिव्यांग प्रमाण पत्र के आधार पर निःशुल्क यात्रा, ऐसी अनेकों अनेक सुविधा का लाभ मिलेगा। इस कैंप का आयोजन मदनपुर ब्लॉक के वीडियो महेश चंद त्रिपाठी के संज्ञान में किया गया, जिसमें जिला मुख्यालय दबरई सीएमओ ऑफिस से डॉक्टर शर्मा हड्डी रोग विशेषज्ञ, doctor Himanshu Gupta ENT specialist, Rajni Sushil एवं अन्य अधिकारी कर्मचारीगण भी उपस्थित थे।
जी, मैं डॉक्टर वरुण शर्मा हूँ, जिला अस्पताल फिरोजाबाद से हड्डी रोग विशेषज्ञ।
जी, स्वास्थ्य विभाग द्वारा तेरह विकास खंडों में दिनांक 22 जनवरी से लेकर के 9 फरवरी तक तेरह विकास खंडों में अलग अलग पूरे ज़िले में ये कैंप लगाए जा रहे हैं, जिससे विकलांग जितने भी दिव्यांग लोग हैं उनके प्रमाण पत्र बनाए जा सकें और जारी किए जा सकें। इसमें हड्डी रोग, नाक कान गला रोग और आँख रोगों से संबंधित विकलांग प्रमाण पत्र बनाए जा रहे हैं। इन लोगों को पेंशन के रूप में लाभ मिलेगा, कई लोगों को उपकरण एवं ट्राई साइकिल एवं जो भी दिव्यांगता है उससे संबंधित उपकरण वितरित किए जाएंगे और रेल व बस यात्रा में कंसेशन की सुविधा मिलती है।
मैं डॉक्टर हिमांशु हूँ। मैं भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फिरोज़ाबाद में नाक कान गले विभाग का कंसल्टेंट हूँ। देखें, इस विकलांग, इनसे इनको विकलांग प्रमाण पत्र मिलेगा, जिससे कि जिस जो भी विकलांगता होगी उसके आधार पे इनको, जैसे कान की अगर विकलांगता होगी तो कान के सुनने की मशीन मिलेगी, और अगर पैर से विकलांगता होगी तो इन्हें ट्राई साइकिल और ऐसी चीज़ें और वितरण की जाएंगी। और बाकी इनको आगे भी हर चीज़ में जहाँ भी पढ़ाई करेंगे उसमें इनके लिए अलग से कोटा होता है, विकलांग कोटा होता है, उसमें भी इनको पढ़ाई करने में, नौकरी लगने में, सब चीज़ में इनका कोटा होता है, उसमें भी इनको फ़ायदा मिलेगा।
BCN news के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट। फिरोजाबाद के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अजय कुमार पांडे ने थाना सिरसागंज से दो लाख रुपयों की शराब की तस्करी का खुलासा किया। थाना सिरसागंज को मिली बड़ी कामयाबी। एसओजी थाना सिरसागंज पुलिस द्वारा अवैध शराब की तस्करी करने वाले आठ तस्करों को पुलिस मुठभेड़ में अवैध असला व शराब से भरी गाड़ी सहित गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार किए गए अपराधियों के नाम कुछ इस प्रकार है। विवेक ओझा पुत्र शिवशंकर निवासी चेतावनी थाना शिकोहाबाद, पवित्र पुत्र ओम प्रकाश निवासी रोहना थाना खरखोदा जिला सोनीपत, गौरव पुत्र अखिलेश चंद्र निवासी मकान नंबर 619 गली नंबर एक चाचा चौक थाना सारन फरीदा चंदन सिंह, बिष्ट पुत्र खेम सिंह निवासी ए सड़सठ दुर्गा विहार थाना नेवसराय दक्षिण दिल्ली, जितेंद्र पुत्र मुकेश निवासी ग्राम रोहना थाना खरखोदा जिला सोनीपत हरियाणा, प्रवीण पुत्र सुरजीत कुमार निवासी मोकमपुर थाना जैथरा जिला एटा, कासिम पुत्र फिरोज निवासी बोझिया थाना शिकोहाबाद, विशाल पुत्र केशव निवासी बोझिया थाना शिकोहाबाद। इन अपराधियों से बरामद मैकडॉल अंग्रेजी 105 पेटी इंपीरियल ब्लू अंग्रेजी 17 पेटी अवैध शराब बनाने में प्रयुक्त स्प्रिट, चार क्रेन अंडरग्राउंड कैबिन भरा कंटेनर, एक अद अंडरग्राउंड कैबिन बनी ट्रॉली ट्रैक्टर, एक अद अवैध तमंचा 315 बोर, दो अद जिंदा कारतूस 315 बोर, पांच अद खोखा कारतूस 315 बोर, दो अद सहित कानूनी कार्रवाई करते हुए जेल भेज दिया गया है। इसके साथ साथ थाना सिरसागंज पुलिस टीम को वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अजय कुमार पांडे द्वारा पच्चीस हजार के इनाम की घोषणा की गई।
पुलिस के द्वारा आज बड़ा गुड वर्क किया गया है, जिसमें जहरीली शराब और अपमिश्रित शराब के बड़े माफिया को गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। ये माफिया उत्तराखंड, हरियाणा और यूपी, उत्तर प्रदेश के शिकोहाबाद के रहने वाले हैं। अंतर्राज्यीय गैंग है ये शराब तस्करों का। इनको गिरफ्तार करने में सफलता मिली है। इनके कब्जे से 20 लाख रुपए से भी ज़्यादा कीमत की बनी बनाई शराब के साथ साथ अपमिश्रित शराब भी भारी मात्रा में बरामद की गई है। कुल 1200 लीटर से ज़्यादा आयतन की शराब हमने बरामद की है। साथ ही साथ इनसे एक ट्रक बरामद हुआ है, एक ट्रैक्टर बरामद हुआ है। ये कुल आठ लोगों का गैंग सामने आया है। तीन लोग अभी इसमें से फरार भी बताए जा रहे हैं। आगे की इन्वेस्टिगेशन में उसका खुलासा होगा। इसमें चंदन सिंह बिष्ट उत्तराखंड का रहने वाला है, जो गाड़ियों की सप्लाई करता है, जबकि विवेक ओझा।
BCN news के लिए फिरोजाबाद से रेहान अली की रिपोर्ट। गुलावटी पुलिस ने शराब की पेटियों से भरा ट्रक पकड़ा है। पुलिस ने दो आरोपियों को भी गिरफ्तार किया। बताया जा रहा है ट्रक में 500 से अधिक अंग्रेजी शराब की पेटियां थी। बरामद अंग्रेजी शराब की कीमत बताई जा रही है 20 से 25 लाख। गुलावटी पुलिस ने रात में चेकिंग के दौरान अवैध शराब पकड़ी है।
एक दस टायरा ट्रक को अभिसूचना के आधार पर इंस्पेक्टर गुलावटी और उनकी टीम के द्वारा जब रोका गया तो उसमें कुल चार सौ सैंतालीस पेटी शराब बरामद हुई है, जिसकी कीमत लगभग 20 से 25 लाख रुपए के आसपास है। चंडीगढ़ की बनी हुई शराब है। इसमें royal style, classic whisky, old habit vodka, ये तीन तरह की शराबें हैं। पूछताछ में ड्राइवर के द्वारा बताया गया कि बिहार सप्लाई के लिए ले जा रहा था। इसकी आपूर्ति चंडीगढ़ से की गई थी। फिलहाल और तथ्यों की जानकारी हम लोग कर रहे हैं, तदनुसार अग्रिम कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। इसमें ड्राइवर गिरफ्तार किया गया है और ड्राइवर अकेला ही गाड़ी में था।
BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट। मथुरा गिरिराज तलहाटी गोवर्धन के अन्योर परिक्रमा मार्ग में स्थित मोदी आश्रम को सोमवार को नायब तहसीलदार विजय श्याम दुबे के नेतृत्व में उनकी टीम ने सील कर दिया और कार्रवाई की है। कार्रवाई के दौरान स्थानीय पुलिस मौजूद रही। वहीं इस कार्रवाई के बारे में तहसीलदार पवन प्रकाश पाठक ने बताया कि मोदी आश्रम में सर गिरिराज धरन डेबल पर्स के अधीन था। अजय कुमार और मुरारी लाल मंगला स्टाम्प के चौवालीस लाख रुपए शुल्क बकाया था। कई बार नोटिस देने के बावजूद भी राशि जमा नहीं की गई, जिसके चलते यह सील कार्रवाई की गई है। वहीं मोदी आश्रम में रह रहे लोगों को बाहर कर दिया गया है और आगे की कार्रवाई अपने उच्च अधिकारियों के आदेश के बाद ही की जाएगी। मोदी आश्रम की सील कार्रवाई के दौरान स्थानीय पुलिस फोर्स भी मौजूद रही।
हमें जो है एक रिकवरी सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ था स्टाम्प डे का, जो परिक्रमा मार्ग है उसमें मेसर्स गिरिराज धरण डेवलपर्स फर्म द्वारा अजय शर्मा और मुरारीलाल मंगला जी के विरुद्ध का ये आरसी थी चौवालीस लाख रुपए स्टाम्प डे की और इसमें ब्याज अतिरिक्त था।
उसके बाद हमने इस संपत्ति को आज कुर्क कर दिया गया है मौके पर जाके और सील कर दिया गया है। संपत्ति का अनुमान नहीं, लेकिन इनकी जो स्टाम्प की जो आरसी बनती थी वो चौवालीस लाख रुपए की है और इसमें ब्याज भी दिया है।
INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट। चौक पुलिस ने लूट करने वाले दो लुटेरों को गिरफ्तार किया है। पुलिस उपायुक्त पश्चिमी ने लुटेरों को गिरफ्तार करने वाली टीम को दस हजार का इनाम देने की घोषणा की है। लखनऊ पुलिस कमिश्नर द्वारा चलाए जा रहे अपराधियों के विरुद्ध इस अभियान में पुलिस उपायुक्त पश्चिमी दिवेश कुमार पांडे के निर्देश पर चौक थाना प्रभारी विश्वजीत सिंह ने 19 दिसंबर 2020 को मालिखा के पास चूड़ीवाली गली में देर शाम को झपट्टा मारकर लूटी हुई थी। वहीं 18 जनवरी 2021 को थाना कोतवाली चौक में जमाल अहमद ने एक एफआईआर दर्ज कराई कि सुभाष मार्ग पर ई रिक्शा से जा रही महिला के साथ लूट हुई है, जिसमें कीमती जेवर लेकर लुटेरे फरार है। आज सुबह गिरजाघर के पास दो लुटेरों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। अपराधियों के नाम मोहम्मद समीर पुत्र मोहम्मद जाबिर निवासी एक सौ इकसठ बटा बत्तीस ताजीखाना मशकगंज थाना वजीरगंज जिला लखनऊ, तो मोहम्मद शाकिर पुत्र मोहम्मद शाबिर निवासी एक सौ इकसठ बटा तेरह ताजी खाना मशकगंज थाना वजीरगंज जिला लखनऊ। इन दोनों के पास से इकतीस हजार पाँच सौ रुपयों का नगद बरामद किया गया। साथ ही एक देसी तमंचा, बारह बोर का एक जिंदा कारतूस, एक मोटरसाइकिल यूपी बत्तीस एएफसी शून्य छः सैतालीस बरामद की। एक मोटरसाइकिल अपाचे जिसका नंबर यूपी बत्तीस क्यू ई छियानवे तिरासी है। अपराध इतिहास मोहम्मद सारिक पर है। एक मुकदमा थाना चौक में पहले से दर्ज। एक अपराधी अभी भी फरार है। पुलिस ने सभी लुटेरों को गिरफ्तार कर जेल भेजा है। पुलिस उपायुक्त पश्चिमी दिवेश कुमार पांडे ने पुलिस टीम को बधाई दी है। साथ ही दस हजार रुपये इनाम देने की घोषणा भी की।
सामीना के पास से गिरफ्तारी की गई थी समीर की और उसके पूछताछ के बाद सारिक को उसके घर से गिरफ्तार किया। इसमें एक बाइक बरामद हुई है। अभी वो चोरी की है कि नहीं है उसको ट्रेस किया जा रहा है क्योंकि इनके पास उसके संबंधित कागजात नहीं है। और जो घटना में प्रयुक्त बाइक थी वो समीर की थी, वो भी उनके घर से बरामद। अभी इस इनकी क्रिमिनल हिस्ट्री की जानकारी की जाए।
सर गिरफ्तारी करने वाली टीम को कोई पुरस्कार या?
गिरफ्तारी करने वाली टीम को दस हजार का नगद पुरस्कार।
INBCN NEWS के लिए लखनऊ से वशिष्ठ चौबे की रिपोर्ट। विभूति खंड थाना क्षेत्र के समेत बिल्डिंग में माई बार में हुआ जमकर मारपीट। महिला और युवक के बीच जमकर मारपीट से बचा हड़कंप। तमाशबीन बन रहे लोग, वहां के सुरक्षाकर्मी आए दिन इस जगह होती है मारपीट की घटनाएं। देर रात तक चलने वाले बार में और क्लब में अक्सर होती है अधिकारियों के संज्ञान में लेते हुए होटल को किया गया सील। INBCN NEWS के लिए लखनऊ से वशिष्ठ चौबे की रिपोर्ट। सिकंदराबाद के औद्योगिक क्षेत्र में बड़ा हादसा हुआ है। पीएससी के टेंट में घुसा अनियंत्रित डंपर, जिसमें दो सिपाहियों की मौत और अन्य जवान घायल हुए हैं। पीएसी में 38 बटालियन अलीगढ़ के दो जवानों की मौत हुई तो गाजियाबाद निवासी दोनों मृतक जवान हैं। पीएसी के जवानों पर बैरिकेडिंग तोड़कर यह कंटेनर चढ़ गया था। किसानों को दिल्ली ले जाने के लिए बैरियर किनारे था पीएसी कैंप। घायल जवानों को अस्पताल में भर्ती किया गया। हादसे में पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। सिकंदराबाद औद्योगिक क्षेत्र में चार नंबर बैरिकेडिंग पर यह हादसा हुआ। BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भूटानी की रिपोर्ट। थाना आहर पुलिस ने किया पच्चीस हजार के इनामी बदमाश दिनेश को गिरफ्तार। पीएनबी बैंक मित्र से लूट के मामले में चल रहा था फरार। इनामी बदमाश दिनेश पर है आधा दर्जन मुकदमे दर्ज, एक तमंचा, 315 बोर, दो जिंदा कारतूस और लूट के लिए हजारों रुपए किए बरामद।
देखिए, चौदह दिसंबर को एक बैंक मित्र के साथ थाना अनूप शहर क्षेत्र में एक लूट की घटना हुई थी, जिसमें दो अभियुक्तों को तत्समय ही रिकवरी के साथ गिरफ्तार करके जेल भेजा गया था। उसी में एक तीसरा अभियुक्त दिनेश पुत्र महेश की गिरफ्तारी शेष थी, जिसकी गिरफ्तारी पे पच्चीस हज़ार रुपये की पुरस्कार राशि घोषित की गई थी। आहार थाना प्रभारी के द्वारा एक पुलिस मुठभेड़ में उसे गिरफ्तार किया गया है। उसके कब्जे से तमंचा, कारतूस आज बरामद हुए हैं और गिरफ्तार करके उसे जेल भेजा जा रहा है।
BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट। BCN news के प्रदेश के खबरों में वक्त चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।